Hello everyone, welcome to my YouTube channel Wiser Tutorial. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्लास टेंथ का चैप्टर फर्स्ट की एक्सरसाइज 1.1 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का first part. So question number first है use Euclid's division algorithm to find the HCF of 135 and 225। Means 135 and 225 का H C F find out करना है Euclid's Division Algorithm के अकॉर्डिंग। अब मैं यहाँ पर बात आती है H C F की। HCF means highest common factor. HCF find out करेंगे पहले हम Simple Division Method से। Simple Division Method से H C F find out करेंगे 135 एंड 225 का, जिसमें आपका फर्स्ट स्टेप रहता है ग्रेटर वैल्यू कौन सी है। सो 225 is greater than 135 means 225 को हम 135 से डिवाइड करेंगे। तो यहाँ पर 135 का टेबल लगाएंगे। 135 वन ज़ा 135, 135 टू ज़ा 270, 270 जो कि 225 से ग्रेटर वैल्यू आ गई, तो 135 वन ज़ा 135। नेक्स्ट स्टेप रहेगा इसे माइनस करने का। सो 5 माइनस 5 इज 0। यहाँ पर बोरो ले जानी पड़ेगी because 3 is greटर देन 2, तो 2 का हमें 12 बनाना पड़ेगा। 12 माइनस 3 इज 9। 2 से हमने बोरो लेगी तो इसके पास अब 1 रह गया। 1 माइनस 1 इज 0। अभी हमने इसका फर्स्ट स्टेप सॉल्व किया। अब जो आपके पास ये वाली वैल्यू है इसे हम डिवाइज़र कहते हैं। यहाँ पर मैंने कुछ एक चीज़ें लिखी है, इससे आप रिलेट कर सकते हो। इसे डिवाइज़र कहते हैं, इसे डिविडेंड कहते हैं, इसे कोशेंट कहते हैं और इसे रिमाइंडर कहते हैं। अब H C F निकालने का तरीका ये होता है कि हमारे पास रिमाइंडर 0 आना चाहिए, इसीलिए हम इसे तब तक डिवाइड करते जाएंगे जब तक कि हमारा रिमाइंडर 0 नहीं आ जाता। सो, यहाँ पर तो हमारा रिमाइंडर 90 आ गया है, बल्कि हमारे पास रिमाइंडर 0 आना चाहिए। अब जब आपके पास इस तरह की सिचुएशन आएगी, रिमाइंडर आपके पास 0 नहीं आएगा और दूसरा आपके पास कोई ऑप्शन भी नहीं है, तो आपका जो रिमाइंडर है वो आपका डिवाइज़र बन जाएगा। रिमाइंडर डिवाइज़र बन जाएगा और जो आपका पहले डिवाइज़र था वो डिविडेंड बन जाएगा। और यही प्रोसेस तब तक रिपीट होगी जब तक कि आपका रिमाइंडर 0 नहीं आ जाता। रिमाइंडर आपका डिवाइज़र बन जाएगा और जो आपका पहले डिवाइज़र था वो डिविडेंड बन जाएगा। अब हम 90 का टेबल लगाएंगे। 90 वन ज़ा 90, 92 ज़ा 180, 180 135 से बड़ी वैल्यू है, सो 90 वन ज़ा 90। सेकेंड स्टेप फिर से आपको माइनस करना पड़ेगा। 5 माइनस 0 इज 5। 3 में 9 लेस नहीं कर सकते तो बोरो लानी पड़ेगी। 3 13 बन जाएगा और 1 से बोरो लाई तो 1 के पास 0 रह गया। 13 माइनस 9 इज 4। हमारा जो फिर से रिमाइंडर है वो 45 आ गया। हमारा रिमाइंडर 0 आना चाहिए। अब क्या हो जाएगा, फिर से रिमाइंडर डिवाइजर बन जाएगा और जो इससे पहले डिवाइजर था वो डिविडेंड बन जाएगा। 45 वन ज़ा 45, 45 टू ज़ा 90। अब हमारा रिमाइंडर ज़ीरो आ गया है, मीन्स H C F find out हो गया है। H C F find out हो गया because remainder zero आ गया है। और जो हमारा रिमाइंडर ज़ीरो आया है वो 45 से डिवाइड करने पर आया है, इसीलिए हमारा H C F आ गया 45। यहाँ पर तो Simple Division Method हमारा कंप्लीट हो जाता है, बट हमें जो क्वेश्चन दिया है वो दिया है Euclid's Division Algorithm, Euclid's Division Algorithm के अकॉर्डिंग। तो इसका जो आपका फर्स्ट स्टेप है उसमें आप लिख लेंगे 225 is greater than 135। तो आपका जो स्टेप फर्स्ट है वो लिखना है आपको। अब देखो ये किस तरीके से लिखा जाता है, इसे लिखेंगे आप डिविडेंड। स्टेप वन इसके बाद आएगा, पहले लिखने का तरीका देख लो। Dividend is equals to divisor multiply quotient plus remainder. ये आपके पास लिखने का तरीका रहेगा। सो आपका जो स्टेप फर्स्ट है, स्टेप फर्स्ट आपका ये वाला यहाँ से स्टार्ट हुआ था, तो इस केस में आपका डिविडेंड था 225, 225। Dividend is equals to divisor था फर्स्ट स्टेप में 135 मल्टीप्लाई क्वोशेंट था 1 प्लस फर्स्ट स्टेप में हमारा रिमाइंडर था 90, रिमाइंडर आ गया 90। आप सिंपल से तरीके से ये भी याद रख सकते हो, जो आपकी अंदर वाली वैल्यू है वो इक्वल से बाहर आ जाएगी और ऊपर की दो वाली आपस में मल्टीप्लाई हो जाएगी और जो आपका डिनो और जो रिमाइंडर है वो प्लस में आ जाएगा। I hope यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट आपके पास स्टे-, स्टेप टू भी इसी तरीके से आएगा। स्टेप टू आपका यहाँ से स्टार्ट होता है। इस केस में आपके पास डिविडेंड 135 है जो इक्वल से बाहर आ गया, और जो फर्स्ट स्टेप में रिमाइंडर था वो सेकंड स्टेप में आपका डिवाइजर बन गया है। तो 90 multiply quotient is 1 plus remainder is 45। Dividend means जो आपका अंदर वाली वैल्यू थी वो इक्वल से बाहर आ गई, ऊपर की दो आपस में मल्टीप्लाई होगी और प्लस में आपका रिमाइंडर आ गया। स्टेप थ्री उसी तरह से लिखेंगे। स्टेप थ्री आपका यहाँ से स्टार्ट होता है। इस केस में आपका जो डिविडेंड है वो 90 है जो इक्वल से बाहर आ गया, और जो आपका रिमाइंडर था सेकंड स्टेप में वो इस केस में डिवाइजर बन गया। Multiply quotient is two plus remainder is zero. अब आपके पास जो रिमाइंडर है वो ज़ीरो आ गया, मींस H C F आपके पास फोर्टी फाइव आ गया। तो हम क्या लिखेंगे लास्ट में, in third step the remainder has become has become zero. Remainder zero आ गया है हमारे पास थर्ड स्टेप में, और थर्ड स्टेप में, अ, हमारा डिवाइजर 45 था, 45 से डिवाइड करने पर हमारा रिमाइंडर ज़ीरो आया है, इसीलिए H C F हमारा 45 आ गया। तो इसके बाद आप एक लाइन और ऐड कर लेना, H C F of 135 and 225 is 45। ये आपका सॉल्यूशन निकल गया है। और जो आपके पास क्वेश्चन है वो Euclid's Division Algorithm के बेस पर पूछा था, इसीलिए ये आपका एक सफिशिएंट, अ, सॉल्यूशन है, सफिशिएंट सॉल्यूशन है। सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा। Thank you.